हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि सेल करने का आप अपने लिए PERFECT TRADING SETUP कैसे तैयार कर सकते हैं, जिसके बेसिस पे आप इंट्राडे में सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। यानी इंट्राडे में सेल करने का हमारे पास PERFECT TRADING SETUP क्या है वो हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं और इस टॉपिक के ऊपर हम इस वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। क्योंकि अगर आप PERFECT SETUP के साथ बाय या फिर सेल करते हो तो वहाँ पे आपके प्रॉफिट बनने के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं, फिर आप ट्रैप में काफ़ी हद तक नहीं फंसते। क्योंकि जो हम TRADING SETUP तैयार करते हैं वहाँ पे कोई एक इंडिकेटर या कोई एक टूल का इस्तेमाल नहीं करते, हम मल्टीपल चीज़ों को एक साथ कंबाइन करके फिर अपने लिए TRADING SETUP बनाते हैं और फिर वहाँ पे सक्सेस के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कि सेल करने का PERFECT TRADING SETUP हम कैसे तैयार कर सकते हैं, जिसका इस्तेमाल हम इंट्राडे ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आप देख सकते हैं अदानी पोर्ट्स का चार्ट है, 15 मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट है, जिसके बेसिस पे आप आसानी से इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल आप इंट्राडे ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं, स्विंग ट्रेडिंग और पोजिशनल ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं, वो हम डिफरेंट टाइम फ्रेम में आपको बताएंगे। लेकिन यहाँ पे जो हम TRADING SETUP तैयार करेंगे वहाँ पे हम कुछ चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे हम यूज़ करेंगे ट्रेंड लाइन को। ट्रेंड लाइन हम इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं या फिर स्ट्रेट कहीं भी हो सकता है। और ट्रेंड लाइन हमारे लिए क्या काम करना चाहिए, रेजिस्टेंस लाइन के रूप में ट्रेंड लाइन काम करना चाहिए। तभी यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, इसके बेसिस पे हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। तो पहला कंडीशन हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे जो कि हमारे लिए रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। उसके बाद जहां पे हम सेल साइड की तरफ जा रहे हैं, अगर यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जा रहे हैं तो यहाँ पे हमें क्या चाहिए, एक निगेटिव कैंडल पैटर्न चाहिए, यानी निगेटिव कैंडल स्टिक पैटर्न हमें यहाँ पे चाहिए। अगर निगेटिव कैंडल स्टिक पैटर्न हमें मिल जाता है तो फिर हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। लेकिन सिर्फ दो ही पॉइंट हुआ, ट्रेंड लाइन और निगेटिव कैंडल स्टिक पैटर्न। तीसरा हमें क्या ड्रॉ करना, हमें फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स भी ड्रॉ करना है, कोई क्रूशियल हाई एंड लो को मार्क करते हुए, जो कि थोड़ा सा हमें बिग लगे, उन दोनों हाई और लो को ज्वाइन करते हुए हम यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो हम तीनों को कैसे ड्रॉ करेंगे, सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपका मल्टीपल सपोर्ट बन रहा है, तो इन सारे सपोर्ट को ज्वाइन करते हुए हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देंगे।
अब प्राइस आपका ऊपर गया है, ये सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है, फिर प्राइस नीचे आए, सपोर्ट को ब्रेक कर दिया, यानी इसके बाद ये सपोर्ट किसमें कन्वर्ट हो गया, अब ये हमारे रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है और यही हमारा क्या हो गया, ट्रेंड लाइन। अब जरूरी नहीं है कि ट्रेंड लाइन हमेशा आपको इस तरह के दिखे, कई बार आपको स्ट्रेट भी देखने को मिल सकता है। बेसिकली हमें सपोर्ट या रेजिस्टेंस हाईलाइट करना है या फिर हाई और लो को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे उस तरह का कुछ दिखा नहीं, तो इस तरह का एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ हो सकता है। उसके बाद अब ट्रेंड लाइन हमारे लिए क्या काम करना चाहिए, रेजिस्टेंस के रूप में काम करना चाहिए। प्राइस यहाँ पे गया नीचे आना स्टार्ट कर दिया है। इन द मीन टाइम ये आपका एक हाई बना है और ये आपका एक लो बना है और इस हाई और लो को ज्वाइन करते हुए हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स ड्रॉ करेंगे। तो चलिए पूरा ड्राइंग यहाँ पे हम कर लेते हैं, PERFECT ड्राइंग, उससे हमें और बेहतर से समझ में आएगा। तो देखिए यहाँ पे हमारा PERFECT ड्राइंग SETUP बन के तैयार हो गया। हमने क्या किया, इस हाई और इस लो को ज्वाइन करते हुए फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे हमें एक निगेटिव कैंडलस्टिक पैटर्न भी दिखा है और यहाँ पे जो निगेटिव कैंडलस्टिक पैटर्न है वो कौन सा है, वो है आपका इवनिंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न, जो कि आपका एक निगेटिव कैंडलस्टिक पैटर्न है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो आपका 61% वाला फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स भी है, ये भी आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। एक आपका ये ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है, ये भी रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। मतलब दो इंडिकेशंस दे रहा है कि यहाँ पे बायर्स में कमजोरी है और आप यहाँ पे सेल साइड की तरफ जा सकते हो। इससे पहले देखिए बायर्स आपको हर एक जगह मजबूत दिखे, लेकिन यहाँ पे आने के बाद ये आपका एक डोजी कैंडल फॉर्म कर दिया, जो हमें दिखा रहा है कि जितना स्ट्रेंथ बायर्स के पास है सेम अमाउंट ऑफ स्ट्रेंथ किसके पास है, सेलर्स के पास है। मतलब यहाँ पे बायर्स अपना स्ट्रेंथ लूज कर रहा है और सेलर्स अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है। मतलब यहाँ पे मोमेंटम किसके पास आया, अब सेलर्स के पास आया है। अगर ये मोमेंटम कंटिन्यू रहा तो प्राइस नीचे जाएगा, यानी यहाँ पे पावर का ट्रांसफर हो रहा फ्रॉम बायर्स टू सेलर्स। यही यहाँ पे हमें देखना है कि सिस्टमैटिक पावर का ट्रांसफर हो रहा है कि नहीं हो रहा, और वो हमें किससे पता चलेगा, वो हमें पता चलेगा निगेटिव कैंडलस्टिक पैटर्न से। फिर यहाँ पे सेलर्स हावी हुए और जैसे ही प्राइस इसके नीचे आएगा हमें यहाँ पे इवनिंग स्टार कैंडल का फॉर्मेशन वहीं पे पता चल जाएगा। फिर हम इसी लेवल के आसपास सेल साइड की तरफ चले जाएंगे, यानी यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट का 50% है, इसके नीचे जाते हैं हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। इस कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट या दोनों में से कोई भी आप एसएल के रूप में रख सकते हैं। उसके बाद जो हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस बनेगा ये बनेगा, सेकंड टारगेट प्राइस ये और फाइनल टारगेट प्राइस ये बनेगा। तो इस तरीके से हम ट्रेलिंग एसएल के जरिए लॉन्ग टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें तो एसएल काफ़ी छोटा सा है और टारगेट यहाँ पे हमारा काफ़ी बिग दिख रहा है। और अगर हम फाइनल टारगेट प्राइस की बात करें तो वो तो डबल से भी ज़्यादा यानी 3 गुना के करीब है। तो इस तरीके से हम इस TRADING SETUP के जरिए PERFECT SELL साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं फॉर इंट्राडे ट्रेडिंग। अगर स्टॉक्स एफएनओ में अवेलेबल है तो वहां पे भी आप सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। वैसे इंट्राडे में भी सेलिंग अलाउड है, वहां पे भी आप सेल कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं, लेकिन उससे पहले एक चीज़ बताना चाहेंगे।
कि अगर आप टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं या फिर फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में भी डिटेल से स्टडी करना चाहते हैं तो हमने इसके लिए कोर्स लॉन्च किया है, जिसको आपको मोबाइल ऐप के जरिए आप यूज कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। Equity2Commodity टाइप करके आप डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो हमारे ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहां से आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा कोर्स देखने के बाद आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। हमने कोर्स को इस तरीके से फॉर्म किया है कि आप इसके बाद स्टॉक मार्केट को एज ए कैरियर ऑप्शंस के रूप में भी ले सकते हैं। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर विजिट कीजिए, पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं, कुछ भी डाउट हो तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम दूसरे एग्जांपल पे आते हैं। ये आपका एक्सिस बैंक का आवरली चार्ट, जिसके बेसिस पे आप क्या कर सकते हैं, स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं या फिर पोजिशनल ट्रेडिंग में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें तीन चीज़ लेना है। सबसे पहला क्या है, हमें ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है। उसके बाद हमें क्या देखना है, उसके बाद हमें ट्रेंड लाइन क्या काम करना चाहिए, रेजिस्टेंस के रूप में काम करना चाहिए। फिर जहाँ पे ये रेजिस्टेंस के रूप में काम करना चाहिए वहाँ पे हमें एक क्या चाहिए, हमें एक चाहिए निगेटिव कैंडल स्टिक पैटर्न। उसके बाद तीसरा पॉइंट क्या है, तीसरा पॉइंट हमें ड्रॉ करना है फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स हमें ड्रॉ करना है। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ऊपर गया, यहाँ पे एक हाई बना है, फिर नीचे आया, यहाँ पे लो बना दिया, यानी यहाँ में हाई और लो बन गया। तो इसके बेसिस पे हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स ड्रॉ कर सकते हैं। उसके बाद आप देखें तो यहाँ पे हाई बना है, यहाँ पे हाई बना है, फिर प्राइस आपका नीचे आके यहाँ पे हाई बना है, यानी इन दोनों हाई को ही ज्वाइन करते हुए हम इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो गया, फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स ड्रॉ हो गया। अब ये ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के रूप में काम करना चाहिए। अगली बार प्राइस यहाँ पे आया और ये रेजिस्टेंस के रूप में काम किया है। अब यहाँ से प्राइस नीचे जा रहा, तो क्या यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं? अगर हमें निगेटिव कैंडलस्टिक पैटर्न दिखेगा तो हम सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। तो देखिए जैसे ये रेड कैंडल यहाँ पे फॉर्म हो गया, ये क्या किया, ये आपका dark cloud cover candlestick pattern का फॉर्मेशन किया, जो कि आपका एक जबरदस्त निगेटिव कैंडलस्टिक पैटर्न है। यानी जो तीनों पॉइंट था उस तीनों पॉइंट को इसने सेटिस्फाई कर दिया है। यानी यहाँ पे हमारा एक परफेक्ट सेटअप तैयार हो गया, जिसके बेसिस पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। तो हमें जो एंट्री लेना होगा, जैसे ये 50% के लेवल को ब्रेक करके नीचे गया, यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और फर्स्ट टारगेट प्राइस हमारा ये हो जाएगा, सेकेंड टारगेट प्राइस हमारा ये हो जाएगा, यही हमारा फाइनल टारगेट प्राइस होगा। और देखिए इसने सारे टारगेट प्राइस को आसानी से हिट कर दिया है। तो बस आपको यही सिंपल चीज फॉलो करना है, trend line, negative candlestick pattern और उसके बाद फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स। बस इसी के बेसिस पे आप परफेक्ट TRADING SETUP तैयार कर सकते हैं। इन्फॉर्मेशन लोगों को इसके बारे में होता है, लेकिन तीनों को एक साथ कंबाइन करके यूज नहीं करते हैं। तीनों को एक साथ कंबाइन करके यूज करेंगे तो कई बार फॉल्स मूव दिखेगा, जिसके बेसिस पे हम ट्रैप हो सकते हैं। तो यहाँ पे हम ट्रैप से बच सकते हैं और अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को 80% या फिर इससे ऊपर हम ले जा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा और इसका इस्तेमाल आप लाइव मार्केट में भी आसानी से कर सकते हैं। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।